आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूं चने वाली चिक्की जिसके लिए हमें जो चीजे चाहिए वो हैं यहां पर मैंने 1500 ग्राम गुड़े लिया और यहां पर एक कप मैंने चने भुने वह चने लिये और हमें 2 टेबल स्पून घी चाहिए तो चिक्की बनाने के लिए हम लोग सबसे पहले हमारे जो चने हैं मैं उन्हें 2-3 मिनट के लिए रोस्ट कर लूँगी भूल लूँगी अच्छी तरह 2-3 मिनट वीडियम टू लो फ्लेम पे फ्लेम जादा हाई नहीं रखना तो अब 2-3 मिनट हो गए हमने जो हमारे जो चने हैं वह अच्छी तरह भूल गए हैं हम इनका चूरा बंद कर देंगे और उन्हें एक साइट पर बाउल में नकाल लेंगे तो मैंने यहां पर एक कड़ाई ले लिए हैं जिसमें मैं टूरा बंद कर देंगे हैं तो आप मैं 2 टेबल स्पून घी आप कर दूंगी जो हमारा गुड़ा है वो एट कर लूंगी आप मैं इसमें जो गुड़ा है वो डाल दूंगी अब गुड़ को डालने के बाद हमने अच्छे तरिके से इसको तब तब पकाना है जब तक के यह बिलकुल मैल्ट नहीं हो जाता और उसके बाद मैल्ट होने के बाद यह बिलकुल तब तब तक हम ने से पकाना है बढ़ी अच्छें दूजार ग्ड़ाँ अच्ड़ाँ अच्छें खुआ हमने मीडियम तो लो हमने जादा हाई फ्लेम नहीं रखना प्रषा आप रखना हमारे जो गुड़ है वाइस आइस मेल हो रहा है प्रषा आप एफना हमारे जो है वाइस आप झाल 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 झाल